जय हिंद दोस्तों। दोस्तों जय आर्ट क्लासेज में आप सभी मित्रों का स्वागत है। दोस्तों आज मैं आप लोगों को मनीषी डे के बारे में बताऊंगा, जो कि बंगाल शैली से संबंधित कलाकार रहे हैं। इनसे संबंधित क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो अभी जो भी कला से संबंधित एग्जाम होने वाले हैं, जैसे UP, TGT, PGT, KVS, NVS, DSSSB, NET, JRF, सभी के लिए ये वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो आइए दोस्तों हम इस वीडियो को शुरू करते हैं। मनीषी डे, इनका जो समय है कहीं कहीं पर हमें 1906 मिलता है और कहीं कहीं पर 1909 इनका जो समय है जन्म का ये मिलता है, और इनकी मृत्यु उन्नीस सौ छाछठ ईस्वी में हुई थी। तो ये इनका समय है। ये बंगाल शैली से संबंधित कलाकार रहे हैं। मुकुल चंद्र डे जो हैं इनके भाई हैं। मनीषी डे 1906 या 9 से उन्नीस सौ छाछठ ईस्वी तक। कलाकार मनीषी डे का जन्म कब व कहाँ हुआ था? तो इनका जन्म जो है 1909 में ढाका बांग्लादेश में इनका जन्म हुआ था। यहाँ पे जो अभी तक राइट माना गया है उन्नीस सौ नौ, उन्नीस सौ नौ ईस्वी में इनका जन्म ढाका बांग्लादेश में हुआ था। मनीषी डे को कला के किस क्षेत्र में ख्याति थी? तो ये चित्रकला के क्षेत्र में इनको ख्याति प्राप्त थी। किस कलाकार का मूल नाम विजय चंद्र था? किसका था? मनीषी डे का नाम विजय चंद्र भी था। मनीषी डे के बड़े भाई जो एक प्रसिद्ध प्रिंट मेकर्स थे, तो कौन थे? मुकुल चंद्र डे। मुकुल चंद्र जे मुकुल चंद्र डे जो है एक प्रिंट मेकर के रूप में जाने जाते हैं और ये मनीषी डे के बड़े भाई थे। मनीषी डे की ख्याति किस कलाकार के रूप में थी? तो ये बंगाली चित्रकार थे, बंगाल शैली से संबंधित कलाकार रहे हैं। मनीषी डे के माता और पिता का क्या नाम था? तो पिता का नाम कुलाचंद डे और माता का नाम पूर्णासी देवी था। मनीषी डे का अधिकांश चित्रण कार्य किस माध्यम में रहा? तो जल रंग में इनका अधिकांश चित्रण इन्होंने किया है। मनीषी डे के चित्रों की प्रथम एकल प्रदर्शनी कब व कहाँ आयोजित की गई? तो 1928 में कोलकाता में आयोजित की गई थी इनकी एकल प्रदर्शनी। नारंगी एवं लाल कालावधि 1948 से लेकर उन्नीस सौ छाछठ ईस्वी के मध्य का संबंध बंगाल शैली के किस कलाकार से रहा है? तो मनीषी डे। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है।
बंगाल शैली के किस कलाकार ने भारतीय रेलवे व टेक्सटाइल मिल्स के लिए विज्ञापन भी तैयार किए थे? तो किसने किए थे? मनीषी डे ने। रेलवे और व टेक्सटाइल के लिए इन्होंने विज्ञापन तैयार किया था। मनीषी डे के चित्रण का प्रिय रंग कौन सा था? तो गहरा गुलाबी, डार्क पिंक कलर इनका प्रिय रंग था। भारतीय कुमारी चित्र श्रृंखला जो कि तैल माध्यम में है, किस कलाकार ने चित्रित की है? मनीषी डे ने। ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। भारतीय कुमारी चित्र श्रृंखला इन्होंने बनाई थी ऑयल कलर में, तैल माध्यम में, मनीषी डे ने। मनीषी डे का नारंगी एवं लाल कालावधि कब से कब तक रहा? तो ये 1948 से 1966 तक। मनीषी डे के वह दो प्रसिद्ध चित्र जो नारंगी एवं लाल कालावधि में चित्रित किए गए थे, तो इनका बंगाल वोमेन जो 1950 में इन्होंने बनाया था और डॉक्टर ऑफ साइल 1956 में इन्होंने बनाया था। तो ये नारंगी एवं लाल कालावधि के दो चित्र हैं। मनीषी डे के कला गुरु कौन रहे? तो अवनींद्र नाथ टैगोर इनके कला शिक्षक रहे हैं। शांति निकेतन में मनीषी डे ने किस कलाकार से शिक्षा प्राप्त की थी? तो नंदलाल बोस से इन्होंने शिक्षा प्राप्त की थी। भारतीय कुमारियों पर आधारित चित्र श्रृंखला मनीषी डे ने किस रंग का बहुतायत प्रयोग किया था? तो गहरा गुलाबी, डार्क पिंक कलर का उसमें ज्यादा प्रयोग है। किस लेखक ने एक लेख में मनीषी डे के वर्ष 1948 से 1966 तक की अवधि को नारंगी एवं लाल कालावधि से संबोधित किया था? तो वेंकट रमैया, सीता रमैया जो है, इन्होंने 1948 से 1966 तक की कालावधि को नारंगी एवं लाल कालावधि से संबोधित किया था। मनीषी डे की मृत्यु कब और कहाँ हुई थी? तो 1966 में इनकी मृत्यु कोलकाता, पश्चिम बंगाल में इनकी मृत्यु हो गई थी। प्रमुख चित्र श्रृंखला इन्होंने भारतीय कुमारी चित्र श्रृंखला जो है तैल माध्यम में इन्होंने बनाया है, जो कि बहुत ही फेमस है। बंग इनके और भी कुछ प्रमुख चित्र हैं। बंगाल वोमेन 1950 में बनाया है। डॉटर ऑफ साइल बोर्ड पर तैल रंग से 1956 में बनाया गया है। वृक्ष बोर्ड पर टेम्परा से 1965 में बनाया गया है। सीटेड वोमेन बोर्ड पर टेम्परा से 1965 में। ट्राइबल वोमेन ये कागज पर जल रंग से उन्नीस सौ बासठ में बना है। The moon ये कागज पर जल रंग से बना है। म्यूजिशियन कागज पर जल रंग से बनाया गया है। मदर एंड चाइल्ड बोर्ड पर टेम्परा से बना है 1965 में। इनके द्वारा बनाए गए कुछ चित्रों को मैं आपको दिखा रहा हूं दोस्तों, जो कि बहुत ही फेमस है।
ये इनका आर्ट वर्क है, आप देख लीजिए। ये एक चित्र है बंगाल वुमेन, मनीष डे द्वारा बनाया गया, बंगाली वुमेन को यहाँ पे बनाया गया है। एक और बहुत ही फेमस चित्र है ये, इस चित्र का नाम है daughter of the soil, daughter of the soil. ये देखिए, ये चित्र है, बहुत ही फेमस ये भी चित्र है इनका। एक और चित्र यहाँ पे है the moon, the moon करके ये चित्र है, वाटर कलर ऑन पेपर पर ये बनाया गया है, कागज पर जल रंग से ये बना है चित्र the moon करके। एक और चित्र इनका यहाँ पर है, आप देख लीजिए इसको, मनीष डे का ये भी एक एग्जाम्पल है। यहाँ पर एक और चित्र है, इस चित्र का नाम देख लेते हैं क्या है। ये एक वुमेन को बनाया गया है ऑयल ऑन बोर्ड पर, तैल रंग से बोर्ड पर ये बनाया गया है, एक वुमेन को, एक औरत को बनाया गया है। एक और चित्र यहाँ पर है seated women, oil and board पर ये बनाया गया, बैठी हुई महिला है ये। एक और चित्र यहाँ पर देख लेते हैं, ट्राइबल वुमेन, ये है उन्नीस सौ बासठ में इसे बनाया गया, वाटर कलर से, जल रंग से इसे बनाया गया ट्राइबल वुमेन को। एक और चित्र यहाँ पर है, इस चित्र का नाम है a woman crying a water jar, उन्नीस सौ सत्तावन में ये बनाया गया है। ये औरत, बहुत ही फेमस चित्र है ये। एक और यहाँ पर चित्र मदर एंड चाइल्ड, जो कि उन्नीस सौ पैंसठ में ये बनाया गया, टेम्परा और बोर्ड पर ये बनाया गया। एक और चित्र यहाँ पर है, यहाँ पर एक वृक्ष को बनाया गया, आप देखिए ट्रीज, ये चित्र। तो दोस्तों इस तरह से हमने काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें मनीषी डे से संबंधित बताया है। तो दोस्तों यदि हमारा ये वीडियो आपको अच्छा लग रहा है तो हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें। हमारे यूट्यूब चैनल पर कमेंट करके बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लग रहा है। दोस्तों इसी प्रकार से विजुअल आर्ट से संबंधित इम्पॉर्टेंट वीडियो मैं आप लोगों के लिए लाता रहूँगा। धन्यवाद दोस्तों।